आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप PTM Service Agent कैसे बन सकते हैं, इसमें आपको क्या काम करना होता है और इससे आप कितने पैसे कमा सकते हैं PTM Service Agent बनकर आप हर महिले 30,000 रुपे तक की कमाई कर सकते हैं, ये काम आप Full Time या Part Time कर सकते हैं अगर आप एक स्टुडेंट है या आप कोई जॉब करते हैं आपके पास Full Time नहीं है तो आप Part Time में भी ये काम कर सकते हैं अगर बात करें काम की तो PTM Service Agent बनकर आपको PTM के Product Sale करने होते हैं जैसे के All-in-One Quar Code आपके असपास में जितनी भी शॉप्स है आप उन सभी शॉप्स पर PTM के All-in-One Quar Code सप्लाई कर सकते हैं जिससे वो दुकानदार PTM या किसी भी UPAI आप के थुरू पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं पेटियम साउंड बॉक्स आप सेल कर सकते हैं पेटियम पर जब भी कोई पेमेंट रिसीव होता है तो उसकी कनफरमेशन साउंड में आती है तो उसके लिए यही पेटियम साउंड बॉक्स यूज़ करना होता है इसके लबा आप Paytm Card Machine Sale कर सकते हैं, Paytm Fast Tag Sale कर सकते हैं, लोगों के लिए Movies Ticket Book कर सकते हैं, Mobile Recharge कर सकते हैं, Train Ticket Book कर सकते हैं, Land Line का Bill, बिजली का Bill Pay कर सकते हैं, Bus की Ticket Book कर सकते हैं, Insurance कर सकते हैं, और Banking Services भी दे सकते हैं, इन सभी पर आपको Commission मिलता है अगर बात करें Eligibility की, तो आपकी एज 18 पिलस होनी चाहिए, अगर आपकी एज 18 साल से कम है, तब आप Paytm Service Agent नहीं बन सकते हैं, आपके पास एक Android Smartphone होना चाहिए, जो के आजकल सभी के पास होता ही है, आप में Communication और Networking Skills भी होनी चाहिए, क्योंकि इसमें आपको Paytm के प्रोड सब्सक्राइब करेंगे, तो इसमें आपको बार बार फूछे जाने वाले Questions के Answers मिल जाएंगे, जैसे के आपको क्या करना होगा, वो आप यहां देख सकते हैं, आपको टॉप पर टेटियम के क्वार्पोड लेज करने होंगे, टेटियम के प्रोडक्स जैसे के Soundbox, Card Machine सेल कर मोबाइल रिचार्ज, बिजली का विल, ट्रेंट टिकेट, फ्लाइट टिकेट, ओटल टिकेट, बुक करने पर आपको कमिशन मिलेगा, कौन अपलाइक कर सकता है, वो आप यहां देख सकते हैं, आपकी एच कम से कम 18 साल होनी चाहिए, और आपके पास एक Android फोन होना पीटियम सर्विस एजेंट बनने के लिए आपको कौन-कौन से डॉकिमेंट देने होंगे, वो आप यहां देख सकते हैं, आपको आधार कार्ड की एक कौपी देनी होगी, और आपकी हायस एजुकेशनल सर्टिफिकेट की एक कौपी आपको देनी होगी, पेयाउट इस्ट पीटियम सर्विस एजेंट की लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो इसके लिए आपको इस बेच पराना होगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसमें आप अप्लाई नाव पर लिक करेंगे, आपके सामने एक पॉम आजाएगा, ये पॉम इसमें आपको अपना नेम, जेंडर, अपना इस्टेट चूस करना है, अपने सिपी का नाम डालेंगे, पिन कोड डालेंगे, इमेल आईडी और कॉन्टेक नंबर डालेंगे, अपनी हायस एजुकेशन क्वालिफिकेशन चूस करेंगे, अपनी डेटा आफ बर्थ आपके पास एंडरोइड फोन है या नहीं, वो आप यस करेंगे, कौन सब वेबनार सेशन आप चूस करना चाहते हैं, आप टाइमी यहाँ पर चूस कर लीजिए, इसके बारे में आपने कहां से जाना है, आप सोशल मीडिया चूस करेंगे, और इसके बाद सब्मिट कर दे और आप अपना काम शुरू कर सकते हैं, किट के साथ ही आपको कमिशन इस्ट्रक्चर मिल जाएगा, कि किस प्रोडक्ट या किस सर्विस पर आपको कितना कमिशन मिलेगा